हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से दिवाली पर 10 लाख नौकरियों का तोहफा दिया गया है, यानी कि देश के युवाओं के लिए एक सुनहरा मौका यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी द्वारा दिया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में आपको बताऊंगा कि ये 10 लाख नौकरियां जो सरकार की तरफ से दी जा रही हैं, तो ये किस किस क्षेत्र में आपको दी जाएंगी और अलग-अलग विभागों द्वारा जो भी इसमें पोस्ट जारी की जाएंगी उन सब के बारे में इसमें डिटेल में हम जानेंगे। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अगर बात करें तो केंद्र सरकार ने अगले डेढ़ साल में, यानी आने वाले डेढ़ साल यानी 2023 तक 10 लाख जो युवाओं को भारत में नौकरी देने का प्रस्ताव पारित किया है। यानी जो प्रधानमंत्री कार्यालय है, पीएमओ ऑफिस से 10 लाख नौकरियां देने का प्रस्ताव जारी कर दिया गया। तो दोस्तों, अगर बात करें तो मोदी ने इस साल जून में 38 मंत्रालयों और विभागों को खाली पड़े पदों की समीक्षा की थी, यानी कि जो भी सरकारी विभागों में जो पद भी खाली हुए थे उस सब के बारे में समीक्षा की गई थी और उसके तहत पाया गया कि पूरे देश में लगभग 10 लाख नौकरियों की अभी ज़रूरत है। तो 10 लाख जो है पोस्ट या पद कह सकते हैं हम खाली थे और उनकी ज़रूरत है। आने वाले एक या डेढ़ साल में ये 10 लाख पद जो है इनको भरे जाएंगे जो खाली पद पड़े हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि किन विभागों में जो है नौकरियां या तैनाती की जाएगी। सरकार ने इसमें रक्षा मंत्रालय, रेल मंत्रालय, डाक विभाग, गृह मंत्रालय, श्रम और रोजगार मंत्रालय, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई, सीमा शुल्क, बैंकिंग, आयकर विभाग और सशस्त्र बलों समेत कई अन्य मंत्रालयों में देश भर से चयनित युवाओं को नौकरी दी जाएगी। ठीक है, यानी बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिसमें से नौकरियां आपको प्रदान की जाएगी आने वाले एक या डेढ़ साल के अंदर। अब देख लेते हैं कौन-कौन से पदों के लिए जो है यहाँ पर नियुक्तियां की जाएंगी। इसकी बात करें दोस्तों तो नवनियुक्ति कर्मी विभिन्न स्तरों पर सरकार में शामिल होंगे, जैसे कि समूह ए में यानी ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी आदि पदों के जो भी विभिन्न अलग-अलग पद होते हैं उन सब के लिए यहाँ पर नियुक्तियां जारी करी जाएंगी। इसके अलावा sub inspector, constable, LDC, steno, निजी सहायक और आयकर निरीक्षक के पदों पर नियुक्ति की जाएगी। यानी आने वाले डेढ़ साल में दोस्तों 10 लाख वैकेंसी यहाँ पर सरकार द्वारा जारी करी जाएगी। तो काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, आपको अपनी पढ़ाई जारी रखनी है ताकि इन पोस्ट पर आप अप्लाई करके अपनी जॉब सिक्योर कर सको। अब बात करें दोस्तों कहाँ कितने पद खाली हैं, तो वर्तमान में देखा जाए दोस्तों तो जो ग्रुप ए यानी जो राजपत्रित ग्रुप ए है गैजेटेड ऑफिसर में, उसमें दोस्तों तेईस हज़ार पाँच सौ चौरासी पद यहाँ पर खाली है। और ग्रुप बी में यानी कि जो ग्रुप बी है उसमें राजपत्रित वर्ग में छब्बीस हज़ार दो सौ बयासी जो है पोस्ट अभी खाली है। और वही बात करें ग्रुप सी की यानी कि अराजपत्रित नॉन गैजेटेड में वर्ग में आठ लाख छत्तीस हज़ार पद इसमें खाली हैं अकेले रक्षा मंत्रालय में। ठीक है, और ग्रुप बी के उनतीस हज़ार तीन सौ छियासठ और ग्रुप सी के दो लाख चौदह हज़ार पद इसमें खाली हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट दोस्तों बहुत सारी वैकेंसी इस बार sarkari Naukri में पद जो है खाली पड़े हुए हैं, जिनको जो है सरकार ने वादा किया कि आने वाले डेढ़ साल में इनके लिए नियुक्तियां की जाएंगी। तो दोस्तों सरकार द्वारा दिवाली के लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें एक मौका दिया गया है, यानी एक तोहफा दिया गया है। देखते हैं आने वाले डेढ़ साल में सरकार कितनी इसमें से नियुक्तियां कर पाती है, कितने पदों को सरकार भर पाएगी, आने वाले समय में ये हमें पता चलेगा। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.